नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों आज हम बताएंगे इस वीडियो में कि वरलक्ष्मी व्रत 2019 में कब है, ये पर्व मुख्य रूप से किन क्षेत्रों में मनाई जाती है, क्यों मनाई जाती है, क्या महत्व है, क्या मान्यताएं हैं इस व्रत को करने के पीछे, पूजा की विधि क्या है एवं व्रत की कथा क्या है। दोस्तों इस वीडियो में ये मैं संपूर्ण जानकारी आपको दूंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो हिंदू धर्म में वरलक्ष्मी व्रत को बहुत पवित्र व्रत माना जाता है। varalakshmi pooja का दिन धन और समृद्धि की देवी लक्ष्मी को समर्पित है। वरलक्ष्मी देवी स्वयं महालक्ष्मी का ही एक रूप है। यह माना जाता है कि देवी वरलक्ष्मी का रूप वरदान देने वाला होता है और वो अपने भक्तों की सभी इच्छाओं को पूरा करती है। इसीलिए देवी के इस रूप को वर और लक्ष्मी के रूप में माना जाता है। शास्त्रों में इस अत्यंत दुर्लभ व्रत का उल्लेख मिलता है। वर का अर्थ होता है वरदान और लक्ष्मी का अर्थ होता है धन वैभव। वरलक्ष्मी व्रत करने वाले के परिवार को समस्त सुख और संपन्नता की प्राप्ति सहज ही हो जाती है। वरलक्ष्मी व्रत श्रावण शुक्ल पक्ष के दौरान एक सप्ताह पूर्व शुक्रवार को मनाया जाता है। मीन्स श्रावण मास के पूर्णिमा के पहले जो शुक्रवार आती है उसमें वरलक्ष्मी का व्रत मनाया जाता है। इस व्रत की अपनी खास महिमा है। इस व्रत को रखने से घर की दरिद्रता खत्म हो जाती है, साथ ही परिवार में सुख संपत्ति बनी रहती है। और यह 2019 में 9 अगस्त दिन शुक्रवार को है। puja muhurat मैं स्क्रीन पे शो कर रही हूँ, आप देख लेंगे। मेनली यह पूजा इवनिंग टाइम में ही होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार यह व्रत शादीशुदा जोड़ों को संतान प्राप्ति का सुख प्रदान करता है। नारित्व का व्रत होने के कारण सुहागिन स्त्रियां अति उत्साह से यह व्रत रखती है। इस व्रत को करने से व्रती को सुख, संपत्ति, वैभव की प्राप्ति होती है। वरलक्ष्मी व्रत को रखने से अष्टलक्ष्मी पूजन के बराबर फल की प्राप्ति होती है। अगर पति पत्नी साथ में इस व्रत को रखें तो उसका महत्व कई गुना बढ़ जाता है। यह व्रत आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु में बड़े ही उत्साह से मनाया जाता है। आजकल इस व्रत के चमत्कारी प्रभाव के कारण इस व्रत को भारत के अन्य राज्यों में भी शुरुआत हो गई है और इसे सुहागिन महिलाएं करती हैं। कुंवारी कन्याएं इस व्रत को नहीं कर सकती, ऐसी मान्यता है। व्रत की पूजा की विधि क्या है? तो वरलक्ष्मी व्रत की पूजा की विधि सेम वैसे ही है जैसे हम लक्ष्मी पूजा करते हैं दीपावली में। पूजा के बाद वरलक्ष्मी व्रत की कथा पढ़ी जाती है। पूजा समाप्त होने के बाद महिलाओं को प्रसाद बांटा जाता है। इस दिन व्रती को निराहार रहना चाहिए। रात्रि काल में आरती करने के पश्चात फलाहार करना उचित होता है।
व्रत की कथा क्या है? तो पौराणिक कथा के अनुसार एक बार मगध राज में कुंडी नामक एक राजा था, नगर था। कथा अनुसार कुंडी नगर का निर्माण स्वर्ग से हुआ था। इस नगर में एक ब्राह्मणी नारी चारुमती अपने परिवार के साथ रहती थी। चारुमती कर्तव्यनिष्ठ नारी थी, जो अपने सास ससुर एवं पति की सेवा और माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना कर एक आदर्श नारी का जीवन व्यतीत करती थी। एक रात्रि में चारुमती को माँ लक्ष्मी स्वप्न में आकर बोली, चारुमती, हर शुक्रवार को मेरे निमित्त मात्र वरलक्ष्मी व्रत को किया करो। इस व्रत के प्रभाव से तुम्हें मनोवांछित फल प्राप्त होगा। अगले सुबह चारुमती ने माँ लक्ष्मी द्वारा बताए गए वरलक्ष्मी व्रत को समाज के अन्य नारियों के साथ विधिवत पूजन किया। पूजन के संपन्न होने पर सभी नारियां कलश की परिक्रमा करने लगी। परिक्रमा करते समय समस्त नारियों के शरीर विभिन्न स्वर्ण आभूषणों से सज गए। उनके घर भी स्वर्ण के बन गए तथा उनके यहाँ घोड़े, हाथी, गाय आदि पशु भी आ गए। सभी नारियां चारुमती की प्रशंसा करने लगी, क्योंकि चारुमती ने ही उन सबको इस व्रत की विधि के बारे में बताई थी। कालांतर में यह कथा भगवान शिव जी ने माता पार्वती को कहा था। इस व्रत को सुनने मात्र से ही लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? आशा करती हूँ कि वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें एंड मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.